ओम नमस्कार मित्रों आज के वेडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि मकर रासी वालों का दो नवंबर 2020 का दिन कैसा बीतेगा आज के दिन आपके जीबन में क्या-क्या पडिवर्तन क्या-क्या बदलाब होगा सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूँ आपके कामकाज आपके काड़ च्छित्र के बारे में दोस्तों कामकाज के दृष्टी कोन से आपका समय सामान ने रहेगा न जयादा बिहतर न जयादा खराब दोस्तों आने वाले समय के दौरान अगर आप अपने कामकाज में अपने काड़ च्छित्र में कोई पडिवर्तन कोई बदलाब करना चाहते हैं तो पडिवर्तन करने से पहले आपको अपने सहकर्मी अपने कर्मचाडियों के साथ वर्ता लाप करना होगा वैसे अगर आपके दामपत्य जीवन की बात करें तो दामपत्य जीवन के दृष्टी कोन से आपका समय बहुत ही जयादा बिहतर और सांदर है दोस्तों आने वाले शमय से पहले अगर आपके दामपत्य जीवन में कहीं कोई पड़े सानी कहीं कोई समस्या था तो उस पड़े सानी को आपको खत्म करना होगा क्योंकि इस काम को करने में आपका शमय, आपका भाग, आपका शाथ अबश्य देगा लेकिन आप में से जो भी दर्सक, जो भी जातक सामाजिक काड़े करता हैं अपने समाज के लिए काम करते हैं तो आने वाले समय के दोरान आपके सामाजिक जीवन में आपको पड़े सानी का सामना करना पड़ेगा वैसे आप में से जो भी जातक, जो भी दर्सक नौकड़ी करते हैं, जौब करते हैं तो नौकड़ी के दृष्टी कौन से भी आपका समय सामानी रहेगा दोस्तो आने वाले समय के दोरान आपके नौकड़ी के छित्र में आपको जो भी काम दिया जाए आपको जो भी टास्क दिया जाए तो उस काम को मिहनत, इमानदाड़ी और एकाग्रता के साथ आपको पूरा करना होगा तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय के दोरान आपके लिए अनोखा तोट का भाग्ये साली रंग और भाग्ये साली अंक क्या है मित्रों टोटका बहुत ही ज्यादा सामान्न है आने वाले समय के दोरान अपने समय को बिहतर और सांदर बनाने के लिए आप अपने जेब में लाल रुमाल रखें अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आपका आने वाला समय सांदर हो जाएगा दोस्तों आज आपके लिए भग्य साली अंक है साथ यानी की सैबन आज आपके लिए भग्य साली रंग है पाड़ दरसी और गुलाबी तो यही था आज के दिन का रासी फल तो इस वीडियो को आप ल सब्सक्राइब कर दे इस वीडियो को आप हर जगा सेयर कर दे धन्यवाद